आज मैं लेके आई हूँ आप लोग के लिए बहुत ही टेस्टी और यमी chilli paneer ki recipe, जो बहुत ही टेस्टी बनी है, यमी बनी है। आप देख के इसे समझ सकते हो। तो आ रही है ना मुँह में सबको पानी, ये बनी ही इतनी टेस्टी है, बहुत ही लजीज बनी है, आप देख सकते हो। और इसे आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही आसानी से और झटपट बन जाएगा। मैं पूरा एक एक टिप्स आपको इसमें से बताऊंगी कि झटपट कैसे बनेगा और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में ही बनाएंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं भी स्किप मत करिएगा। स्किप कर देंगे तो आप कई चीज़ें मिस कर जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और चलिए देखते हैं कैसे बनता है chilli paneer. राम राम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। तो ये हैं कुछ chilli paneer में डालने के लिए सामग्री। तो इधर मैं चार प्याज ली थी और दो से तीन शिमला मिर्च था, इनको मैं काट ली हूँ। और प्याज को हम ऐसे एक एक कली इसका पूरा बाहर निकाल देंगे ताकि सब जॉइंट इसका निकला रहेगा तो अच्छा आता है, देखने में भी सो लगता है ये। और मैं शिमला मिर्च को भी काट के रख ली हूँ, तो आप देख सकते हो। ऐसे करके मैं सारे को निकाल दी। इधर मैं लहसुन काट के रखी हूँ, हरी मिर्च भी मैंने काट लिया है। ये मैं थोड़ा बड़ा बड़ा काटी हूँ, आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हो, मिर्च अपने हिसाब से रख सकते हो। शिमला मिर्च का भी मैंने मीडियम साइज का ही टुकड़ा काटा है और प्याज का भी आप देख सकते हो। ये मेरे अच्छे से कट के रेडी हो गए हैं, जो वेजिटेबल्स मैं उसमें डालूंगी। अब इनको हम साइड में रखते हैं। अब हम पनीर की कटिंग करेंगे। ये मैंने पनीर लिया है, ये मैं घर पे बनाती हूँ, घर का बना हुआ पनीर है, बहुत ही शुद्ध होता है। तो ये 500 ग्राम पनीर है, तो हम इनको काट लेंगे। तो आप इसे बहुत छोटा-छोटा टुकड़ा मत करिएगा, क्योंकि chilli paneer का टुकड़ा थोड़ा बड़ा होता है। अब हम इसे काटेंगे, आप देख सकते हो। तो हम ऐसे ऐसे इसको कई टुकड़ों में काट दिए हैं, देख लो आप। ना बहुत छोटा है ना बहुत बड़ा है, मीडियम साइज का ही है, ठीक है। तो जो हम सब्जी बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा है। और ये पनीर भी कट के मेरा पूरी तरह तैयार हो गया है, आप देख सकते हो। तो अब हम इसको कोटिंग के लिए रेडी कर रहे हैं। अब आपको मैं एक सीक्रेट बता रही हूँ। इस कोटिंग के लिए मैं गेहूं का आटा इस्तेमाल की हूँ। आप गेहूं के आटे में इसकी कोटिंग बहुत ही बढ़िया बना सकते हो। तो ये जो रोज़ की हम रोटी बनाते हैं ये वही आटा है। तो मैंने दो चम्मच भर के गेहूं का आटा ले ली थी।
और ये मैं आधा स्पून से कम हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। आधा स्पून से कम इसमें चिल्ली फ्लेक्स है और थोड़ा सा इसमें मैं धनिया पाउडर मिला दी हूँ, चुटकी भर। और अब इसको अच्छे से हम मिला देंगे ताकि इसकी पूरी अच्छे से कोटिंग हो जाए। और देख सकते हो आप, इसकी पूरी कोटिंग हो गई है। मैंने इसमें दो चम्मच के करीब पानी भी डाल दिया था ताकि ये अच्छे से लिपट जाए सारे एक दूसरे से। इधर मैं कढ़ाई रख दी हूँ गर्म होने के लिए। कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है। अब मैं एक एक करके ये पनीर के जितने भी टुकड़े हैं सारे को मैं इसी में डाल दूँगी। जितने तेल में आ सकते हैं उतना हम डालेंगे। अब इसको हम जब नीचे का सिक जाए तभी हम इसे पलटेंगे, नहीं तो तुरंत पलटने में ये इधर उधर हो जाता है, इससे मसाले हट जाते हैं जो कोटिंग का होता है। तो आप देख सकते हो इस पर अच्छे से कोटिंग इसका लगा हुआ है। तो ये मेरा बढ़िया से फ्राई हो गया है, मैं इसे निकाल ले रही हूँ प्लेट में। देख सकते हो आप, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इस तरीके से ज़रूर एक बार बना के देखिएगा। ऐसे ही करके मैं सारे पनीर को फ्राई कर लूँगी। अब पनीर हमारे सारे फ्राई हो जाएँगे, देख सकते हो आप। अब हम इन्हें भी निकाल लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। ये मैंने सारे को निकाल ली हूँ और इधर एक देख लो प्लेट में रख दी हूँ। ये कितना बढ़िया बना है। ये इसमें पूरा कोटिंग लगा हुआ है। तो आप इसी तरह के तरीके से बनाइएगा। इधर तेल मेरा गरम है तो इसी में मैं डाल दूँगी आधा स्पून जीरा। जीरा जैसे ही चटकने लगेगा इसी में मैं कटा हुआ लहसुन भी डाल दूँगी। और लहसुन थोड़ा सा जैसे ही कलर चेंज करेगा इसी में मैं ये हरी मिर्च भी डाल दे रही हूँ। हरी मिर्च को मैं जैसे थोड़ा सा इससे भी कलर चेंज हो रहे हैं। अब हम देख सकते हो आप, इनका कलर बहुत ही अच्छा हो गया है सुनहरा। अब जो मैंने प्याज काट के रखा है उस प्याज को भी मैं इसी में डाल दूँगी और इसको हम इसी में अब फ्राई करेंगे। अब तब तक करेंगे जब तक इसमें से कच्चा पन्ना निकल जाए। तो इसको चला चला के हम अच्छे से फ्राई कर दे रहे हैं ताकि सारा कच्चापन इसका निकल जाए। आप देख सकते हो अब इसका कलर चेंज होने लगा है।
प्याज मेरी लगभग हो चुकी है। अब इसी पे मैं डाल दूँगी शिमला मिर्च जो मैं काट के रखी थी, उसको भी हम इसी में डाल देंगे। और इसको भी दो मिनट तक इसी में भूनेंगे ताकि शिमला मिर्च भी बढ़िया से भुन जाए इसी में। तो हम इसे चलाते हुए दो मिनट तक ही भुनेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही है, बहुत हाई नहीं किया है हमने। तो ये देख सकते हो, शिमला मिर्च का भी कलर चेंज हो गया है। शिमला मिर्च का कलर चेंज हो गया, आप देख सकते हो। अब हम ये नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार इसमें। और अब इसी में हम डाल देंगे आधा स्पून हल्दी। चम्मच मेरा छोटा है, बड़ा नहीं है। और आधा स्पून ही हम इसमें धनिया का पाउडर डालेंगे। और अब इसे हम रेड चिल्ली पाउडर भी डाल दे रहे हैं यहीं। आधा तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हो, क्योंकि मिर्च किसी को ज़्यादा पसंद है, किसी को कम, तो आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से। और chilli paneer चटपटा ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ एक चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच ही मैं इसमें डालूँगी टमाटो केचप, एक चम्मच ही डालूँगी इसमें मैं विनेगर और इसको अच्छे से मिला देंगे। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखा हुआ है। अब इसी में मैं डाल दे रही हूँ आधा चम्मच अजीनोमोटो, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। और ये जो पनीर मैंने फ्राई करके रखा था, इसको भी हम इसी में डाल देंगे और इसको बढ़िया से मिलाते हुए चलाएंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से कोट हो जाएं। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। और अब इसे हम चलाते हुए ऐसे ही भून लेंगे थोड़ी देर। आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है ये। ये बना भी बहुत ही टेस्टी है। तो हम अब इसे थोड़े देर के लिए ढक देंगे।
ये एक से दो मिनट के लिए गैस का फ्लेम लो करके एक से दो मिनट के लिए मैं इसे ढक दूँगी। और उसके बाद देखेंगे, आप देख सकते हो इसमें मैंने चार चम्मच के करीब मैंने पानी भी डाल दिया था, ज़्यादा नहीं, मात्र चम्मच से चार चम्मच ही था। आप देख सकते हो ये chilli paneer मेरा पूरा बढ़िया से बनके एकदम रेडी हो चुका है। देख सकते हो कितना टेस्टी लगता है, आप ज़रूर बनाइएगा इसे, बहुत ही टेस्टी बनेगी। और गैस का फ्लेम अब मैं बंद कर दे रही हूँ क्योंकि ये बनके पूरा तरह तैयार हो चुका है। अब इसे हम सर्विंग प्लेट में निकालेंगे। ये कंप्लीट हो गया पूरा बनके। आप देख सकते हो कितना जूसी और कितना टेस्टी बना है, मुंह में आ जाएगी पानी। तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा और बच्चे बड़े सब बहुत ही पसंद करेंगे। मेरे घर में तो सब कोई बहुत ही पसंद किया क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बना था। तो आप ज़रूर बनाइएगा, इसी तरीके से बनाइएगा, एक बार इस तरीके से बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।